नमस्कार, आप देख रहे हैं डीडी बिहार का morning live show Bihar Bihan और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट निहारिका। हमारे सभी दर्शकों का स्वागत कार्यक्रम Bihar Bihan में। चलिए आज बातें करते हैं लेखन और साहित्य की। कहते हैं लेखन अदब सिखाता है, लेखन विनम्र बनाता है, कभी समाज की सच्चाइयों को उजागर करता है, कभी शब्दों के कटाक्ष से समाज की कुप्रथाओं पर कुठाराघात भी करता है, कभी आसमां से तारे तोड़ लाता है तो कभी आसमां को झुकाता है, कभी शब्दों में प्रेम को भी बयां कर देता है। और आज इन सभी बातों का समावेश Bihar Bihan कार्यक्रम में। आज हम आपको दिखाएंगे दुनिया एक साहित्यकार की, उसकी रचनाओं की कहानी बताएंगे, उसकी कविता के हर एक पंक्ति की और बातें करेंगे उसकी लेखनी से उद्धृत शब्दों की, क्योंकि आज कार्यक्रम Bihar Bihan में हमारे साथ हिंदी के शीर्ष साहित्यकार मौजूद हैं। पर कहते हैं ना दर्शकों कि हमेशा हमें दुख को सुख में बदलते रहना चाहिए, धीरे धीरे ही सही पर सही राह पर चलते रहना चाहिए। और यहाँ हम अपने अगले सेगमेंट के माध्यम से आपकी मदद करते हैं। हम आपको बताते हैं कार्यक्रम की शुरुआत में आज का सुविचार, और इन सुविचारों के माध्यम से हमें सही राह पकड़ने में मदद मिलती है। तो आइए देख लेते हैं क्या है आज का सुविचार।
कुछ नहीं, बस सत्य जीवित रहता है। जो छोटी छोटी बातों में सच को गंभीरता से नहीं लेता, उस पर बड़े मसलों में भी भरोसा नहीं किया जा सकता।
स्वागत करिए हमारे साथ हमारे आज के मेहमान Dr Shivnarayan Singh जी का। सर अभिनंदन, स्वागत आपका कार्यक्रम में।
आपका भी।
मैंने कुछ ही बातें आज अपने दर्शकों से फ़िलहाल तो साझा की है, क्योंकि जो आपकी उपलब्धियां हैं, जो आपकी रचनाएं हैं, आ, उनकी फहरिस्त काफ़ी लंबी भी है। जितने सारे पुरस्कार आपको मिले हैं और जो कुछ भी आपने लिखा है, हम उनको निरंतर पढ़ते भी आ रहे हैं। अगर मैं बात करूं कहानियों की, वहाँ भी आपकी कई रचनाएं और कई पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। आपने काफ़ी आलोचनाएं लिखी हैं, साथ ही आपने कविताओं की भी रचना की है और आप सरकारी संस्थाओं से भी जुड़े रहे हैं और हिंदी के क्षेत्र में आपने काफ़ी कुछ काम किया है। बातों की शुरुआत उस दौर से करूंगी जब आपने रचनाएं लिखनी शुरू हुई, कैसे हिंदी के साथ जुड़ाव हुआ? एक बहुत ही आम सवाल पर बहुत महत्वपूर्ण सवाल सर।
सबसे पहले तो आपके आपके प्रति और Bihar Bihan के इस कार्यक्रम के प्रति मैं अपना हार्दिक आभार निवेदित करता हूँ कि आज आपने मुझसे बातचीत का ये एक स्वर्णिम अवसर मुझे दिया।
जी।
जी।
यह एक <clears throat> यह एक बहुत कॉमन सा सवाल है हमारे लिए, जाने कितनी बार इस प्रश्न का मैंने जवाब दिया है।
हम्म। पूछा गया आपसे। जी जी। जी।
आ, मैं आरंभ से विज्ञान का छात्र रहा था और कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि मैं साहित्य में आया कैसे, क्योंकि मेरे परिवार में तो साहित्य का कोई माहौल नहीं था।
हाँ हाँ। हम्म। जी।
मेरे पे मैं निपट गांव से आया हूँ, बिहार के सुदूर प्रांत भागलपुर, अब तो नया ज़िला हो गया है बांका, और बांका का भी सुदूर गांव, वहाँ का मैं रहने वाला हूँ, जो गोड्डा और बांका के सीमांत पर वह गांव बसता था, जोगडिया, छोटा सा गांव है, मैं वहीं से आता हूँ।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी। हम्म। जी।
पिताजी मामूली किसान थे, छोटा किसा, छोटे किसान थे।
जी जी।
घर में माँ थी नहीं, उनका निधन बहुत छुटपन में हो गया था जब मैं छः सात महीने का था।
अच्छा अच्छा।
भाई बहनों में भी कोई नहीं था।
हम्म हम्म।
तो फिर वहाँ से मैं पाँच छः वर्षों के बाद मैं कटिहार, वहाँ से मैं स्थानांतरित हो गया पढ़ाई लिखाई के क्रम में।
जी जी।
तो मेरे परिवार में मतलब साहित्य का कोई माहौल नहीं था।
अच्छा अच्छा।
तो कभी-कभी मैं खुद से सवाल करता हूँ कि आखिर मैं साहित्य की ओर आया कैसे?
जी जी।
तो फिर मुझे लगता है कि शायद मेरे जीवन में जो एकाकीपन था, माँ नहीं थी परिवार में, मैं पारिवारिक सदस्यों के बीच कभी रहा ही नहीं, कभी नहीं।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा अच्छा।
तो मुझे लगता है कि कभी-कभी वो जो जंगली पौधा होता है ना, कहीं उग जाता है और उन्हीं जो उसे संगति मिलती है, जो माहौल मिलता है, उसमें वो पनपता है।
हम्म हम्म। <laughs> जी जी। जी, उसमें बढ़ते चला जाता है। जी।
तो वैसा ही, वैसे ही परिवेश में कहीं से कुछ प्रेरणा मिली होगी, क्योंकि जो पहली कविता मैंने लिखी थी, कविता नहीं बल्कि मेरा आरंभ तो शुरू में एक कहानी से हुई, तो वो चौदह साल की उम्र में मैंने लिखी थी।
हम्म। अच्छा अच्छा। छोटी सी उम्र रही आपकी।
हाँ, और उसकी भी एक अजीब कहानी है।
जी जी। जी।
आ, मैं नवीं कक्षा का छात्र हुआ करता था, कटिहार हाई स्कूल का मैं छात्र था।
हम्म।
तो मैं कभी-कभी कुछ लिखता था। उन दिनों एक फ़िल्म मैंने देखी थी, मैं याद करता हूँ आज, ये मैं पहली बार आपसे साझा कर रहा हूँ, ये अचानक से मुझे जाने कैसे याद आ गई।
जी जी। जी। <laughs> बिल्कुल बताएं।
एक कोई फ़िल्म आई थी, वो जितेंद्र और लीना चंदावरकर थी उस फ़िल्म में, और वो शायद मैं याद नहीं कर रहा हूँ कौन सी फ़िल्म थी।
अच्छा। हम्म।
कहानी यह थी कि उसमें किसी खजाने की तलाश में नायक नायिका भटकता है और भटकते भटकते उसे एक कुंजी हाथ लग जाती है उस दस्तावेज की, जिसके द्वारा वो वहाँ तक पहुँचेगा, लेकिन वो उल्टे अक्षरों में लिखा हुआ था।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो नायिका उसे सुझाव देती है कि इसके सामने आप दर्पण रख दीजिए, इधर उल्टा है तो दर्पण में वो सीधा दिखेगा।
क्या बात है। <laughs> अच्छा।
तो मुझे उसमें बड़ा कौतुक नज़र आया।
हम्म।
मेरे पास समय काफ़ी होता था, तो मैं उल्टा लिखने का मैं अभ्यास करने लग गया और उसको मैं धीरे धीरे दर्पण में पढ़ता था, तो इसमें मुझे बहुत अहेतुक आनंद आता था।
अच्छा सर। क्या बात है।
<laughs> लेकिन लिखने में मुझे काफ़ी समय लगता था और पढ़ मैं लेता था कुछ सेकंड में।
अच्छा।
तो मुझे लगा कि कोई लंबी कहानी जैसे कुछ चीज़ें लिखनी चाहिए।
जी।
तो फिर मैं जो कोर्स की किताबों में, पाठ्यक्रमों में जो कहानियाँ मैं लिखता था उसको मैं उसमें लिखने लग गया और पढ़ने लग गया।
हम्म।
लेकिन वास्तव में जब मैं नौवीं कक्षा में था और अंग्रेजी का एक पर्चा था, हमारे ज़माने में छठी कक्षा से ए बी सी डी की हम लोगों की पढ़ाई, हम लोगों की ये शुरुआत होती थी।
शुरुआत होती है।
तो अंग्रेजी मेरी बहुत ही कमज़ोर थी, बहुत कमज़ोर थी, जानता ही नहीं था मैं।
अच्छा सर। हम्म।
रट के मैं परीक्षाओं में लिखता था और किसी तरह पास कर जाता था।
जी। बिल्कुल सर।
तो अंग्रेजी का पर्चा था वो, जब मैं बैठा तो मैंने सोचा कि अगर मैं अपनी बुद्धि से लिखूंगा तो मुश्किल से पंद्रह बीस नंबर के मैं उत्तर लिख सकता हूँ।
जी।
तो मेरे मन में आया कि क्यों नहीं मैं एक कहानी लिख दूं। तो इस तरह से छुपा कर कि कोई मित्र देखे नहीं, क्योंकि कक्षा में भी मेरी पहचान थी कि यह एक मेधावी छात्र है।
अच्छा। अच्छा, आपने लिखना शुरू कर दिया। हम्म। जी।
तो मुझे लगा कि अगर मैं लिखूंगा नहीं, बैठा रहूंगा तो मेरे दोस्त तो सारी मेरी खिल्ली उड़ाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो जाने क्या मेरे मन में एक बात आई कि उसको मैं लेके ऐसे छुपा कर मैं लिखने लग गया हिंदी, अंग्रेजी के पर्चे में हिंदी की कहानी।
हम्म।
मेरा एक मित्र था, बंगाली था वह, और उसके पिता जो है वो इकहत्तर की लड़ाई में मारे गए थे, बांग्लादेश की लड़ाई में।
अच्छा सर। हम्म।
वो उसके परिवार में उसकी एक बड़ी बहन थी, उसकी माँ थी। उसकी बड़ी बहन एक जिला परिषद के कार्यालय में काम करती थी और वो अपने भाई को बहुत जतन से पुत्र की तरह पालती थी कि यही एक परिवार मेरे बच गया है।
बिल्कुल सर। हम्म हम्म।
और वो स्कूल आ रहा था, वहाँ वो जो मैं बात बता रहा हूँ ये सतहत्तर की बात है, वो आंदोलन का समय था, गोली चली थी और वो उस लड़के को गोली लग गई थी।
अच्छा। ओहो हो, दुखद।
मैंने अपने जीवन में पहली बार, मैं और वो दोनों साथ आ रहे थे स्कूल की तरफ, उस लड़के को गोली लगी, हम लोग बातचीत करते करते जा रहे थे और मैंने देखा अचानक से वो गिर गया।
हम्म। जी।
फिर मैंने देखा कि खून बहने लग गया, तो उसको थोड़ी देर के बाद वहाँ भीड़ लग गई, वो लड़का मारा गया था।
अच्छा सर। हम्म। जी।
बाद में मैंने देखा कि किसी तरह खबर उसकी बहन तक फैली होगी और वो दौड़ कर वहाँ आई, उसे लगा होगा कि कोई हो सकता है, छोटे से शहर में उस ज़माने में मामूली सी घटना भी घटती थी तो भीड़ लग जाती थी।
हम्म। जी।
तो देखी कि वो उसी का भाई है, वो पागलों की तरह वो हरकत करने लग गई और बाद में तो वो बिल्कुल विक्षिप्त ही हो गई और उसी तरह उसका भी करुण अंत हुआ।
हम्म। विलाप करने लगी, रोने लगी। हम्म।
तो ये जो मेरे जीवन में घटना घटी थी मेरे ही दोस्त के साथ, जो सब मेरा सबसे प्रिय मित्र था, इसी घटना को आधार बनाकर मैंने वो कहानी अंग्रेजी के पर्चे में लिख दी।
हम्म। लिखी थी आप। अच्छा सर।
कहानी तो लिख दी, बाद में मुझे ध्यान आया कि मेरे अंग्रेजी के शिक्षक हुआ करते थे मिस्टर जे झा, पूरा नाम था जगन्नाथ झा, आज भी मैं याद कर सकता हूँ उनको।
जी। हम्म।
वो बड़े स्ट्रिक्ट थे, समाजवादी विचारधारा के थे और बड़े विद्वान शिक्षक थे, लंबे करके दिप दिप गोरे करके वो थे।
जी।
तो मुझे याद आया कि अब कॉपी तो उन्हीं के पास जाएगी और सजा देने का उनका दो ही तरीका था, या तो वो उंगली में पेंसिल रखकर वो इस तरह मरोड़ते थे, वो बहुत पीड़ा होती थी, या तो वो धीरे धीरे प्यार से बुलाते थे और झटक के पेट को यूं पकड़ के यूं मरोड़ते थे।
<laughs> अब वो क्या कहने वाले हैं। <laughs> अच्छा। जी, जी। हाँ, अच्छा।
तो ये दोनों पीड़ादायक सजा थी, तो मैं डरता रहा।
जी।
तो एक दिन अचानक उनके एक पुत्र था मानस, देखिए मुझे आज उनका नाम भी याद है, वह मेरा क्लास में मेरा दोस्त था।
जी।
उसने कहा कि बाबूजी ने तुमको घर पर बुलाया है।
फिर तो आपकी स्थिति खराब हो चुकी होगी।
उसे मालूम नहीं, उसे लगा कि तो बड़े गर्व की बात है कि पिताजी ने किसी एक विद्यार्थी को बुलाया है, मतलब इसकी कॉपी ज़रूर बहुत अच्छी होगी।
हाँ, क्यों बुलाया? ख़ासकर बुलाया। <laughs> जी, जी।
तो कक्षा में तो मेरी ख्याति फैल गई कि पिता बाबूजी ने आज उसे बुलाया है, लेकिन मैं जानता था कि मुझे क्यों बुलाया गया है।
हाँ। आपकी जो अंदरूनी बात थी वो आप तक ही थी।
जी जी जी।
जी।
तो ड्योढ़ी में, वो एक ड्योढ़ी में रहते थे। मैं गया कटिहार शहर में काली मंदिर के पास उनका मकान होता था, और जब मैं गया तो वो दरवाजे से निकले।
हुँ।
उस ज़माने में तो हम अपने शिक्षकों को दूर से ही देख के बहुत भयभीत रहते थे, और पहली बार मुझे उनके उतने निकट जाने का अवसर मिला।
जी। हुँ।
वो बाहर निकले, उन्होंने कहा कि तुम्हारा नाम शिव नारायण है। तो मैं चुप, कुछ बोलने का साहस नहीं।
हुँ।
तो वो मेरे निकट आए, बोले कि बदमाश कहीं के, अंग्रेजी में तुम हिंदी की कहानियाँ, कहानी लिखते हो।
हुँ।
और उनका हाथ मेरी ओर बढ़ा। मैं समझ गया था या तो मेरी उंगली में वो पेंसिल आएगी या तो मेरे पेट को पकड़कर वो यूं मरोड़ेंगे।
जी। जी, जी।
लेकिन बहुत आश्चर्य हुआ मुझे, वो धौले से ये इस तरह से उन्होंने हाथ लगाया और कान को केवल स्पर्श मात्र किया और कहा कि बदमाश कहीं के, अंग्रेजी के पर्चे में हिंदी की कहानी लिखते हो, तुम्हारी अंग्रेजी बहुत कमज़ोर है।
हुँ। जी। हुँ।
तो मैं चुप रहा। कहा कि देखो मैं चार से पाँच बजे तक बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, तुम कल से आ जाना।
हुँ। जी।
तो मैं चुप रहा। तो कहा कि अब क्या हो गया? तो मैंने धीरे से कहा कि सर आ, मेरे पास ट्यूशन लेने के लिए पैसे कहाँ से मेरे गार्जियन लाएंगे।
जी।
अच्छा, मैं तो अकेला रहता था, कोई था नहीं हमारे परिवार।
हुँ।
तो कहा कि क्या कहाँ से लाऊंगा? ओ, पैसा नहीं है तुम्हारे पास, लेकिन मुफ्त तो मैं पढ़ाऊंगा नहीं।
जी। अच्छा, ऐसा कहा उन्होंने।
तो चलो एक काम करना, जिस तरह की कहानी तुमने लिखी है ना, महीने में इसी तरह की एक कहानी लिखकर दिखाना मुझे,
हुँ। अच्छा। क्या बात है! क्या बात! जी।
यही तुम्हारी जो है ट्यूशन फी होगी और कल से तुम आ जाना पढ़ने के लिए।
हुँ।
और फिर मैं वो सिलसिला शुरू हुआ, लेकिन यह सिलसिला यहाँ रुका नहीं। उसके दो तीन महीने के बाद एक दिन हम लोग स्कूल जाते थे तो वहाँ प्रार्थना होती थी, सुबह सुबह प्रार्थना होती थी।
हुँ।
हम लोग लाइन में लगे रहते थे कॉरिडोर में।
जी।
एक दिन मेरा नाम पुकारा गया, मेरे शिक्षक हेडमास्टर हुआ करते थे के के पाठक, उन्होंने मेरा नाम पुकारा।
जी। हुँ।
मैं डर गया कि मेरा नाम क्यों पुकारा गया। जब मैं वहाँ गया तब मेरी बात समझ में आई थोड़ी देर के बाद कि जे झा ने क्या की थी कि मेरी कहानी को संशोधित करके कलकत्ते से एक अखबार निकलता था दैनिक विश्वामित्र, उसका जो रविवारीय परिशिष्ट होता था उसमें छपने के लिए भेज दिया था।
अच्छा। हाँ, वहाँ भेज दिया उन्होंने। अद्भुत! अद्भुत।
और उसके नीचे जो है मेरे परिचय में मेरा नाम और नीचे क्लास और हाई स्कूल कटिहार का नाम छपा हुआ था।
हम्म। हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
तो वह प्रधानाध्यापक ने सभी विद्यार्थियों को बताया और कहा कि पूरे स्कूल का इन्होंने नाम जो है गौरवान्वित किया है, तो आज से स्कूल की जो मैगजीन निकलेगी उस पत्रिका के छात्रों की ओर से यही संपादक होंगे।
अच्छा। जी। हम्म। ये संपादक होंगे। वाह, ये शुरुआत थी आपकी।
जबकि उसमें ग्यारहवीं कक्षा के जो छात्र होते, हमारे ज़माने में मैट्रिक की ग्यारहवीं कक्षा के बाद होती थी, तो वो होते थे।
हम्म। अच्छा सर।
मैं पहली बार नाइन क्लास का विद्यार्थी उसका संपादक हो गया और लगा जैसे विधि ने, भाग्य विधाता ने मेरा भाग्य भी निर्धारित कर दिया कि आगे चलकर मैं लेखक बनूंगा और संपादक बनूंगा।
आपको संपादन का कार्य दिया गया। हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो यहीं से शुरुआत होती है।
क्या बात है। और मैं तो सबसे पहले आपको धन्यवाद कहूँगी कि ये कहानी आज आपने क- कहा कि ये कहानी आपने हमसे साझा किया, आ, क्योंकि अ, जब शुरुआत हम करते हैं, एक उम्र होती है जब शायद हम खुद भी अपनी प्रतिभा को नहीं पहचानते हैं और उस वक्त ज़रूरत होती है कि ऐसे व्यक्ति की जो उस हीरे को पहचान सके, और वो कार्य आपके शिक्षक ने किया।
जी। नहीं पहचान पाते, पहचान सके।
और ये ये भूमिका कई दफ़ा शिक्षक निभाते भी हैं और तब आपको ख़ुद को भी पता चलता है कि क्या मेरी लेखनी में इतनी ताकत है, मैं पाठकों तक कैसे पहुंच सकता हूं।
शिक्षक ने क्या कई बिल्कुल बिल्कुल
और ये कहानी अ, मैं बड़े ध्यान से सुन रही थी और मुझे लगा हमारे दर्शक भी ज़रूर सुन रहे होंगे कि किस तरह से ये लेखनी आपके हाथों में आई। और अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो आपने अनगिनत रचनाएं की हैं, मैं कहूँगी हर क्षेत्र में आपने लिखा है, हर विधा में आपने लिखा है।
जी।
कार्यक्रम में आपसे ज़रूर ये पूछूंगी और ये गुजारिश करूंगी कि कोई कविता जो आपके जहन में हो, क्योंकि आपने कई सारी कविता संकलन भी आपके आए हैं, वो सुनाना चाहेंगे हमें, कोई कविता जो आपको प्रिय हो।
जी। कविताओं के मेरे पांच संकलन आए हैं।
जी।
कविताओं में मेरी जो सबसे पहली किताब थी वो तो मेरे पास अभी नहीं है, लेकिन दूसरी किताब मेरी आई थी काला गुलाब।
हम्म। जी जी। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
ये काला गुलाब जो है ये अंठानवे में ये किताब आई थी।
हाँ। जी जी।
इसके कई संस्करण हुए। ये मेरे हाथ में जो किताब आप देख रहे हैं ये उसका पांचवा संस्करण है।
अच्छा सर। जी जी।
इसके बाद ये किताब आई सफ़ेद लोकतंत्र।
अच्छा अच्छा।
ये सफ़ेद लोकतंत्र दूरदर्शन में ही एक बड़े प्रसिद्ध कवि हुआ करते थे कुबेर दत्त जी दिल्ली में, ये कवर उन्हीं का बनाया हुआ, उन्होंने बड़े प्रेम से ये कवर बनाया था।
हम्म। जी जी। हम्म।
ये इस पुस्तक का ये तीसरा संस्करण मेरे हाथ में है।
जी।
फिर एक किताब आई दिल्ली में गांव।
अच्छा सर।
ये दिल्ली में गांव जो है ये पिछले दिनों ये किताब आई थी और मेरी चुनिंदा ये कविताओं को लेकर हिंदी में एक प्रसिद्ध कवि हैं डॉक्टर अमरेंद्र, उन्होंने अंगिका में मेरी कविताओं का अनुवाद किया।
हम्म। जी। हम्म।
तो नदी नदी रौद के नाम से ये किताब आई।
बहुत बढ़िया। हम्म। जी जी।
और पिछले दिनों मैंने गज़लें मैंने लिखनी शुरू, मैं गज़ल पहले कभी लिखता नहीं था, तो पिछले दिनों एक गज़ल भी मैंने किताब मेरी आ गई झील में चाँद।
लिखी आपने। जी। हम्म हम्म। जी।
हालांकि अब तो जनवरी में एक दूसरी किताब आने वाली है मेरी, कल सुनना मुझे, कल मुझको कल मुझको सुनना, है ना, ये मेरी एक दूसरा गज़ल का संग्रह आने वाला है।
अच्छा। जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक इससे मैं आपको एक छोटे बहर की गज़ल, मैं बहुत छोटे बहर की गज़लें लिखता हूँ, तो एक इससे पहले मैं सुना रहा हूँ आपको कि गम का क्या उपचार नहीं है, गम का क्या उपचार नहीं है, लोगों में किरदार नहीं है।
ज़रूर। सुनाएँ। जी, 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 सुनाएँ हमें। हुँ। वाह! जी।
गम का क्या उपचार नहीं है, लोगों में किरदार नहीं है।
क्या उपचार नहीं है।
और ऊपर ऊपर क्या पढ़ लोगे, ऊपर ऊपर क्या पढ़ लोगे, जीवन यह अखबार नहीं है।
हुँ। आहा!
कि ऊपर ऊपर क्या पढ़ लोगे, जीवन यह अखबार नहीं है।
क्या पढ़ लोगे जीवन ये। वाह!
और हम हम रिश्तों में जीने वाले, कि हम रिश्तों में जीने वाले, कोई भी दीवार नहीं है। कि हम रिश्तों में जीने वाले, कोई भी दीवार नहीं है। और जो खुशियों पर ताला जड़ दे, कि जो खुशियों पर ताला जड़ दे, ऐसी भी सरकार नहीं है। कि जो खुशियों पर ताला जड़ दे, ऐसी भी सरकार नहीं है।
वाह!
शिव को यह मालूम हुआ है, शिव को यह मालूम हुआ है, जीना यह दुश्वार नहीं है। गम का क्या उपचार नहीं है, लोगों में किरदार नहीं है।
कविता लिख रहा है तो उसकी आ, क, सारी कविताएँ हमें पढ़ने को मिलती हैं या अगर कोई कहानी लिखता है तो वो उस क्षेत्र में ज़्यादा काम करता है।
बिल्कुल।
मैं अगर आपकी रचनाओं को देखती हूँ तो आपने हर विधा में लिखा है।
जी जी।
इतनी विविधता कैसे आई आपकी लेखनी में?
हाँ, ये आपने अच्छा सवाल किया।
जी।
देखिए, अभी मैं बता रहा था आपको अपने बारे में, तो एक तो शिक्षकों का मुझ पर बहुत प्रभाव रहा है और वास्तविकता यह है कि मैं अपने शिक्षकों की निर्मित हूँ।
जी। हाँ, हाँ। जी।
मैं विज्ञान का छात्र था।
हुँ।
पहले जो बच्चे होते थे हम लोगों को अपना कोई बोध नहीं होता था। जो अच्छे बच्चों को हम देखते थे और उसकी नकल करते थे कि वो बहुत अच्छा विद्यार्थी है, साइंस पढ़ रहा है तो मैं भी साइंस पढ़ूंगा।
जी।
और क्लास में, वर्ग में मुझे कभी बुरे अंक नहीं आए, हमेशा मैं अव्वल रहता था।
मेधावी छात्र रहे आप लगातार।
मेधावी, मतलब उस तरह के छात्रों की एक पहचान थी मेरी।
हुँ। जी, जी।
तो मैं देखता था कि जो विज्ञान पढ़ रहा, मैं भी विज्ञान पढ़ता था।
हुँ।
तो मैट्रिक पास करने के बाद आ, मैं जब कॉलेज गया तो मैंने साइंस पढ़ी।
अच्छा, अच्छा।
बीएससी में मैंने फिजिक्स ऑनर्स लिया।
जी।
लेकिन फिजिक्स ऑनर्स के दरमियान ही वहाँ जो मेरे हिंदी विभागाध्यक्ष थे, आज मैं याद करता हूँ professor I D Gupta, DS college Katihar का मैं छात्र था, उनकी नज़र मुझ पर पड़ी।
हुँ। अच्छा। हुँ।
और उन्होंने मुझे देखा। तो उन्होंने ही मुझे पहली बार ये सलाह दी थी कि तुम्हें हिंदी पढ़नी चाहिए, तुम विज्ञान के लिए तुम नहीं बने हो, तुम साइंस के लिए तुम नहीं बने हो, तुम्हें हिंदी पढ़नी चाहिए।
अच्छा, अच्छा। जी। हुँ।
पता नहीं उन्होंने, उनके कहने का प्रभाव था कि क्या था, उनके कहने से एक साल मैं पढ़ चुका था ऑनर्स में, मैं फिर से हिंदी में चला गया।
हुँ। अच्छा।
घर में मैंने किसी को जानकारी नहीं दी।
आपने विज्ञान छोड़ दिया और हिंदी में।
और मेरे पिताजी चाहते थे कि बेटा जो है मेरा वो डॉक्टर या इंजीनियर बने, तो मैंने पिताजी को बिना बताए अपना विषय बदल लिया और मैं आ गया हिंदी में।
हुँ। जी। अच्छा सर। हुँ।
साइंस के विद्यार्थी मुझे बहुत हे दृष्टि से देखने लग गए।
हुँ।
गए भी तो कहाँ गए, हिंदी में गए। अरे तुम इकोनॉमिक्स ले ली होती तुमने, तुमने मैथमेटिक्स ले ली होती।
अच्छा सर। अच्छा सर। हाँ, आखिर हिंदी ही क्यों?
गए भी तो कहाँ गए, तो हिंदी में।
जी।
और हिंदी के विद्यार्थी उस ज़माने में धोती पहनते थे, पैजामा पहनते थे, कुर्ता पहनते थे।
हाँ।
तो जब मैं वहाँ गया तो वो मुझे स्वीकारने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि विधिवत मेरी पढ़ाई हिंदी की तरह से हुई नहीं थी।
अच्छा। हुँ।
लेकिन मैं अपने उस शिक्षक को आ, के प्रति आज आभार व्यक्त करता हूँ आपके इस कार्यक्रम के माध्यम से। वे तो अब रहे नहीं, लेकिन उन्होंने जो मुझे प्रेरित किया, उन्होंने मुझे अतिरिक्त समय दिया, घर पर बुलाया, कॉलेज में पढ़ाया और इंटर से लेकर बीए तक की पूरी अलंकार है, छंद है, इतिहास है, हर चीज़ की जानकारी दी।
जी। अच्छा। सब कुछ आपको सिखाया। जी।
और मेरी तरफ लोगों का ध्यान तब आकृष्ट हुआ जब मैं बीए में टॉप कर गया पूरी यूनिवर्सिटी में।
अच्छा सर। हाँ।
तब लोगों को लगा कि अरे ये मतलब ये।
एक अलग ही प्रतिभा है।
तो उसी बीच हमारे शहर से एक पत्रिका या अखबार निकलता था, अभिनव पथ, स्थानीय विधायक वो निकालते थे और एक शिक्षक ने मुझे उसका उसमें लिखने के लिए प्रेरित किया, मैं लिखने लग गया।
हुँ। जी। हुँ।
तो पत्रकारिता में क्या होता है कि आप ज़रूरत के हिसाब से लिखते हैं, वहाँ अपनी मर्जी चलती नहीं है।
हुँ। जी, जी।
उस अखबार में मैं रहा दो तीन वर्षों तक, फिर जिला ज्योति नाम से एक अलग पत्रिका में चला गया।
अच्छा। जी।
फिर मेरे जो मित्र लोग थे वो कहते थे क्या तुम साहूकारों की चाकरी कर रहे हो, कुछ पैसे के लिए अपनी पत्रिका निकालो, अपना ये करो।
<laughs> अच्छा सर। हाँ। जी, जी, जी।
मैंने कहा कि मेरे पास पैसे नहीं है।
हुँ।
मेरे दोस्तों ने मिलकर एक संस्था बनाई और एक भूमिका नाम से एक पत्रिका निकाली और मुझे उसका संपादक बनाया।
अच्छा सर। हुँ।
तो उसमें अलग-अलग क्षेत्रों के लोगों से मैं मिलता चला गया।
ऐसे शुरुआत हुई। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो मैं आज गौर करता हूँ, मैं जब पीछे के जीवन को देखता हूँ तो मेरे जीवन में जो यह विविधता है वो पत्रकारिता कर्म के माध्यम से आई।
बहुत सही कहा आपने।
जी, वो सामयिक जो लेखन लिखना होता है पत्रकारिता में, वहाँ से मेरे जीवन में विविधता आई।
हुँ। हुँ। जी।
और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरा लेखन आरंभ हुआ था कहानी से।
हुँ।
कहानियाँ मैंने बहुत लिखी हैं, लेकिन आज भी मुझे सुकून मिलता है कविताएँ लिखकर।
अच्छा।
कविताएँ बहुत बाद में मैंने लिखना शुरू किया।
हुँ।
और एक अंतिम बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये कि मैं लेखक बाद में बना, संपादक पहले बन गया।
ज़रूर। <laughs> जी, जी, जी।
जी, और मुझे छपने की, लिखने, कभी उसकी मुझे
हाँ।
हाँ, हाँ।
वो संकट रहा नहीं।
जी।
तो लिखना मैंने वहीं से आरंभ किया।
जी, जी।
कविता लिखना अपने भीतर को झांकना होता है, अपनी संवेदना को पहचानना होता है और आस पड़ोस में जितने भी लोगों को देखता हूँ उसके जीवन को करीब से जानना और समझने की एक प्रक्रिया होती है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल सही। हम्म। हम्म। रचनाओं के लिए ये पुरस्कार मिला और कैसे अनुभव रहे, ज़रूर बताएँ।
ये आपने सही कहा। ये जो 2011 का जिक्र आपने किया, देश के राष्ट्रपति महामहिम प्रणब मुखर्जी के हाथों वो सम्मान मुझे मिला 2014 में।
हम्म, हम्म। अच्छा सर।
ये गणेश शंकर विद्यार्थी सम्मान है और यह सम्मान जो है किसी खास पुस्तक के लिए नहीं मिलता है, ये पत्रकारिता और सृजनात्मक कार्यों के लिए मिलता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो पत्रकारिता में जो मेरे कार्य थे और जो मेरे सृजनात्मक लेखन है, यानी कविता है, कहानी है, इन्हीं दो विधाओं का मूल्यांकन के आधार पर वह मिला।
हम्म। जी, जी। अच्छा सर।
इसके पहले संयोग से 2011 में ही मुझे आईसीसीआर, भारतीय संबंध सांस्कृतिक संबंध परिषद, ये विदेश मंत्रालय की संस्था है, उनसे भी मुझे पत्रकारिता के लिए ही सम्मान मिला।
हम्म। अच्छा सर।
हाँ, 2003 में बिहार सरकार का जो सबसे बड़ा पुरस्कार था कविता के लिए, वो मुझे मेरी दूसरी किताब थी काला गुलाब, उस पुस्तक के लिए वो नागार्जुन सम्मान मुझे मिला।
हम्म। जी। हम्म।
तो ज़्यादातर जो मुझे अभी तक सम्मान मिले हैं वो मेरी विधाओं के लिए मिले।
हम्म, हम्म।
जैसे मैं याद करता हूँ भोपाल में जो मुझे सम्मान मिला आलोचना के लिए मिला, आलोचना कर्म के लिए मिला।
अच्छा सर। हम्म।
इंदौर में जो मुझे सम्मान मिला, शताब्दी सम्मान मिला, वो मेरे समग्र लेखन के लिए मिला।
हम्म, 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 हम्म।
तो अभी तक मैं देखता हूँ कि जो मेरे विधागत है, खासकर आलोचना और कविता, और इन्हीं सब चीज़ों के लिए मुझे मिले हैं।
जी, जी। जी।
शंकर दयाल शर्मा जी थे, उन्होंने मुझे 1999 में सम्मानित किया था।
आपने कहा हम्म। अच्छा सर। जी, जी। बहुत अच्छा लगता है जब हम जो कार्य कर रहे होते हैं उसे सराहा जाता है।
हाँ जी जी। जी जी बिल्कुल।
हम अ, अ, पाठकों तक पहुँचते हैं और साथ ही अ, उनके माध्यम से ही ये पुरस्कार हमें अर्जित भी होते हैं।
जी जी। बिल्कुल।
अगर मैं अ, बात करूँ आपकी तो आपकी एक ख़ासियत ये है कि आपने भाषा विज्ञान पर भी काफ़ी कुछ लिखा है और उसमें जो आपकी पुस्तकें हैं वो बहुत उपयोगी भी हैं जानकारी अ, लेने के लिए, या हिंदी पर बहुत मैं कहूँगी सारगर्भित बातें आपने उसमें साझा की है, जो व्याकरण है उसे भी आपने प्रस्तुत करने की कोशिश की है।
हाँ। हम्म।
साथ ही आपने भारत सरकार के वैज्ञानिक तकनीकी शब्दावली निर्माण में भी आपने सहयोग दिया है। मैं इन विषयों पर आपके कार्यों के बारे में जानना चाहूँगी।
ये आपने सही कहा। मेरी पृष्ठभूमि शुरू से विज्ञान की रही, मैं हिंदी में चला गया।
हम्म। जी, जी, जी। कहीं ना कहीं वो संबंध।
पिताजी चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं या इंजीनियर बनूं, मैं बन नहीं सका।
जी, जी।
और जब उन्हें जानकारी मिली कि मैं हिंदी में आ गया हूँ तो उन्होंने मुझे कभी माफ़ नहीं किया, कभी नहीं, अंतिम क्षण तक नहीं।
अच्छा। हम्म।
वो चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं, तो उनकी खुशी के लिए मैंने पीएचडी की और मेरे नाम में डॉक्टर लगा।
अच्छा सर। <laughs> बिल्कुल।
और आज तो मैं दर्जनों दर्जनों लोगों को रिसर्च करवा चुका हूँ और करवा भी रहा हूँ अभी।
हाँ। जी।
लेकिन यह जो भाषा विज्ञान है ना, इसके प्रति मेरी रुचि मेरे जो शिक्षक थे प्रोफेसर I D गुप्त, उनकी वजह से आई थी।
हम्म। हम्म।
बाद में मैं आचार्य देवेंद्र नाथ शर्मा का छात्र जब हुआ, डॉक्टर अनंत चौधरी का जब मैं छात्र हुआ पटना विश्वविद्यालय में, तो ये अद्भुत भाषा विज्ञानी लोग थे और ये भाषा विज्ञान को इतने सरल तरीके से समझाते थे, बताते थे कि मुझे लगता ही नहीं था कि मैं बहुत दुरूह विषय पढ़ रहा हूँ।
जी। हम्म।
और विज्ञान की पृष्ठभूमि रहने की वजह से भाषा विज्ञान में मैं रमता चला गया।
जी जी जी।
तो वो व्याकरण हो या भाषा विज्ञान हो, समाज के साथ उसके संबंधों को लेकर मैं हमेशा सोचता था। अच्छा, एक उदाहरण मैं आपको देता हूँ।
हम्म। जी।
व्याकरण में बहुत छुटपन में बच्चों को हम लोग जो सारी चीज़ें पढ़ाते हैं उनमें एक चीज़ होती है अल्प प्राण महाप्राण, ठीक है ना।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
अब कोई पूछे कि इस अल्प प्राण का महाप्राण का उपयोग क्या है जीवन में, घोष और अघोष का जो है जीवन में क्या महत्व है, कोई नहीं बताता है।
जी जी। हम्म।
बस हमें ये चीज़ें बता दी जाती हैं कि हिंदी की वर्णमालाओं में जो दूसरा और चौथा वर्ण है वो महाप्राण है, पहला तीसरा पांचवा जो है ये अल्प प्राण है, उसकी संख्या उन्नीस है, उसकी संख्या चौदह, इस तरह बता दिया जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
पर उसका उपयोग क्या है जीवन में?
हम्म। अच्छा।
संज्ञा, विशेषण, क्रिया, उन सब का तो उपयोग है भाषा को संशोधित करने में।
हम्म। हम्म।
बहुत बाद में ऐसे विषयों की ओर मेरा ध्यान गया तो मैंने पाया कि ये देखिए, ये जो अल्प प्राण है, महाप्राण है, हिंदी के जो वर्ण हैं उन वर्णों का विज्ञान के साथ बहुत गहरा साहचर्य है और वो वायु है, वायु निःसृत होती है उन वर्णों के उच्चारण से।
हम्म। अच्छा। जी। जी जी।
अल्प प्राण का मतलब होता है जिन वर्णों के उच्चारण में कम वायु निकले, महाप्राण का मतलब है जिन वर्णों के उच्चारण में अधिक वायु निकले।
क्या बात।
और एक बात, हम महाकवि निराला को कहते थे महाप्राण, क्यों कहते थे?
जी। हम्म। क्योंकि वो
आप निराला की किसी कविता को ले लीजिए, उनके वर्णों की गणना कीजिए, उसमें महाप्राण के वर्ण ज़्यादा हैं, महाप्राण के वर्ण ज़्यादा हैं।
हम्म। जी।
तो क्या निराला जी वर्णों को खोज खोज कर तो नहीं लिखते होंगे?
बिल्कुल। हम्म।
तो इसका सिद्धांत देखिए यह है, ये तो बहुत बाद में अध्ययन के दौरान मैंने पाया और देखा और मैंने इस पर बहुत सारे प्रयोग मैंने किए।
हम्म। जी जी।
देखिए, जो व्यक्ति बहुत तनाव में रहता है, बहुत दुख में रहता है, बहुत तनाव में रहता है, जिसका जीवन बहुत संघर्ष में व्यतीत होता है, वह कुछ भी बोलेगा उस समय में तो महाप्राण के वर्ण उसमें ज़्यादा रहेंगे।
हम्म। हम्म। ज़्यादा दिखेंगे। अच्छा।
और जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति का जीवन सुखमय होगा, उसके जीवन में तनाव नहीं होंगे, वह दुख से नहीं गुजरेगा, आर्थिक संघर्ष नहीं होगा उसके जीवन में, तो उनकी कविताओं में अल्प प्राण ज़्यादा होंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी। ज़्यादा देखें।
तो क्या हुआ इससे?
वाह। हम्म।
हम मनुष्य के स्वभाव को समझने में आपकी प्रकृति क्या है, आप मन में क्या कुछ सोच रही हैं, आप जो भाषा बोल रही हैं उस भाषा के माध्यम से हम आपके स्वभाव को समझ सकते हैं और ये जो माध्यम है ये कभी गलत नहीं हो सकता है।
हम्म। क्या बात है। हम्म। बहुत बढ़िया। हम्म। अद्भुत। हाँ। क्या बात है। और मैं आश्चर्यचकित हूँ आज आपसे बातें करते हुए कि ना सिर्फ आपने लिखा है, ना सिर्फ हर विधाओं में आपकी रचनाएं हैं, पर एक खोजी प्रवृत्ति मैं आपके अंदर देख रही हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
हर चीज़ को गहराई से जानने की कोशिश आपने की है। जैसे आपने अभी हमें उदाहरण भी दिया, अल्प प्राण और महाप्राण की बातें आपने की और बहुत अच्छे से और बहुत विस्तार से आपने बताया किस तरीके से हम मन की भावनाओं को शब्दों के प्रयोग से भी समझ सकते हैं।
बिल्कुल समझ सकते हैं।
बहुत अच्छी बात आपने कही। अगर मैं जिक्र करूं आपकी विदेश यात्राओं की, आपने कई सरकारी संस्थाओं के साथ जुड़कर इस क्षेत्र में बहुत काम भी किया है और कई दफ़ा विभिन्न विदेशों की आपने यात्राएं भी की हैं। कुछ बातें जो हमसे साझा करना चाहेंगे जो आपके अनुभव रहे।
मेरे जीवन में सही बात है कि देखिए कुछ पुरस्कार जुड़ गए मेरे जीवन से, कुछ विदेश यात्राएं जुड़ गई, वो संयोग है, ये सब मैंने की हैं, यात्राएं बहुत की हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी जी।
देश का कोई ऐसा प्रांत नहीं होगा कोई मतलब जहाँ मैं न गया हूँ।
हम्म।
बहुत सारे मुल्कों का भी मैंने भ्रमण किया है।
जी। हम्म।
आप कह रही हैं कुछ यादें साझा करूँ तो मुझे सबसे जो बढ़िया लगा वो साउथ अफ्रीका।
अच्छा सर।
साउथ अफ्रीका क्या है, उनसे हमारी बहुत संगति बैठती है। एक ही महासागर के एक छोर पर हम हैं, हिंद महासागर के छोर पर, और दूसरे छोर पर जो है वो हमारा जो है साउथ अफ्रीका है।
हम्म। जी। जी जी।
गांधी जी, नेल्सन मंडेला वहाँ के राष्ट्रपिता हैं हमारे महात्मा गांधी हैं।
हम्म।
बहुत पहले महात्मा जी वहाँ गए, महात्मा बने ही वो थे वहाँ जाने के बाद।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
वो जब वहाँ गए थे तब तो वो मोहनदास करमचंद गांधी थे और लौटे तो महात्मा गांधी बन के लौटे।
सही कहा। जी जी।
तो वहाँ का जो उनका संघर्ष है, कई जगह मैं वहाँ गया, टॉलस्टॉय फार्म, टॉलस्टॉय फार्म गया, मतलब कई फिनिश उसके आश्रम में गया, बहुत लगभग वहाँ के पांच राज्यों के बारह तेरह शहरों का भ्रमण मैंने किया।
अच्छा। हम्म।
वहाँ के चप्पे चप्पे पर, हमारे यहाँ तो गांधीवाद का प्रभाव जो होगा ना बहुत कम है। क्या गांधी जी के प्रति यहाँ के लोगों के मनों में अनुराग होगा, जो अनुराग मैंने साउथ अफ्रीका में देखा।
हम्म। जी जी।
भगवान की तरफ पूछते हैं वहाँ पर, हम तो बहुत सारे सवाल भी करते हैं, वहाँ वे लोग उसको भगवान की तरफ पूछते हैं।
हम्म।
आज भी उनके प्रति जो श्रद्धा है, जैसे नेल्सन मंडेला के प्रति हमारे मन में है, है ना।
जी। जी जी।
देखिए दुनिया में जहाँ कहीं भी डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव है, चाहे वो रंग भेद के खिलाफ हो, चाहे वो धर्म के कारण हो, चाहे वो जाति व्यवस्था के कारण हो, पीड़ा सबकी एक होती है, दर्द सबका एक होता है।
हम्म। सही कहा। बिल्कुल।
और उस दर्द के निवारण के लिए समय समय पर जो महापुरुष आते हैं उनके प्रति एक स्वाभाविक लगाव, एक रागात्मक लगाव हमारे मन में होता है, जो भी संघर्षशील देश के लोग हैं।
सही कहा आपने। हुँ। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बिल्कुल।
तो बहुत जगह मैं गया, लेकिन साउथ अफ्रीका जाकर मुझे बहुत प्रसन्नता और बहुत आत्मीयता का अनुभव होता है वहाँ पर, बहुत बहुत ज़्यादा।
हुँ, आपको प्रिय लगा। अनुभव आपको हुआ। जी, जी। और पुनः आपसे ज़रूर कहूँगी कि कोई एक कविता जो आप हमें सुनाना चाहें फ़िलहाल इस समय में। आपने अ, काफ़ी रचनाएँ लिखी हैं और कई कविता संकलन भी आपके आए हैं।
एक छोटा, एक छोटे बहर की एक गज़ल ही सुना देता हूँ, फिर बाद में अगर आप अवसर देंगे तो एक कविता मैं सुनाऊंगा आपको।
जी। हुँ। अच्छा सर। जी, जी। ज़रूर, ज़रूर, आपकी ही ख़्वाहिश।
एक छोटे बहर की है, तो ये आप देखें कि ज़िंदगी को गुनगुना कर देखिए, कि ज़िंदगी को गुनगुना कर देखिए, अछंद में इसको सजा कर देखिए।
हुँ। ज़रूर सुनाएँ। आहा हा! जी। हाँ। बहुत सुंदर।
कि ज़िंदगी को गुनगुना कर देखिए, अछंद में इसको सजा कर देखिए, अचल पड़ेगी टूटते रिश्तों की सांस, कि चल पड़ेगी टूटते रिश्तों की सांस, प्यार की थपकी लगा कर देखिए।
हुँ। बहुत सुंदर।
कि चल पड़ेगी टूटते रिश्तों की सांस, प्यार की थपकी लगाकर देखिए, दिल के अंदर रोशनी बढ़ जाएगी, कि दिल के अंदर रोशनी बढ़ जाएगी, दूसरे का गम उठाकर देखिए। कि दिल के अंदर रोशनी बढ़ जाएगी, दूसरे का गम उठाकर देखिए। और वक्त के इन दुश्मनों की भीड़ से, वक्त के इन दुश्मनों की भीड़ से रास्ता कोई बनाकर देखिए। वक्त के इन दुश्मनों की भीड़ से रास्ता कोई बनाकर देखिए।
कोई बनाकर देखिए।
क्या बुराई है अगर शिव के लिए, क्या बुराई है अगर शिव के लिए, थोड़ा थोड़ा मुस्कुरा कर देखिए, थोड़ा थोड़ा मुस्कुरा कर देखिए, ज़िंदगी को गुनगुना कर देखिए, छंद में इसको सजा कर देखिए।
जी। आहा हा! बहुत सुंदर। क्या बात है! और स अ, मैं कहूँगी कि आपके जीवन के अनुभव इन पंक्तियों के माध्यम से हम तक पहुँचते हैं, जीवन को गुनगुना कर देखिए।
हम्म। जी जी। दे देखिए, बिल्कुल।
अगर मैं आपकी आलोचना की किताबों का ज़िक्र ना करूँ तो शायद बातें अधूरी रहेंगी। मैं कई किताबें भी आपके समक्ष देख रही हूँ।
हम्म।
आपने आलोचना में काफ़ी कुछ लिखा है और अमूमन ये जो अ, लिखने का तरीका होता है ये कई सही बातों को उजागर भी कर देता है।
जी जी।
अ, कौन-सी अ, ख़ास पुस्तकें आपने लिखी हैं, कुछ बताना चाहेंगे?
आलोचना में तो मेरी अट्ठाईस उनतीस किताबें हैं और देखिए कोई ऐसी विधा नहीं है हिंदी में।
जी, जी, इसलिए मैंने ज़िक्र किया इन किताबों का। हुँ।
और विधा ये है कि शुरू में मैं विज्ञान की पृष्ठभूमि से आया था और जब मेरे गुरुजी ने मुझे छंदों की जानकारी दी तो केवल उन छंदों का अभ्यास करने के लिए, केवल उन अलंकारों का अभ्यास करने के लिए कोई ऐसा छंद नहीं है जिसमें मैंने रचनाएं नहीं की, सब में मैंने लिखा।
जी। हुँ। जी। हुँ।
गज़ल विधा रह गई थी तो मैंने इसमें भी लिखा।
आपने इसमें भी लिखा है।
तो यहाँ से मेरे जीवन में एक व्यवस्था आई।
हुँ।
किसी भी वस्तु को, किसी भी चीज़ को व्यवस्थित नज़रिए से देखने का एक सलीका जो है मेरे अंदर, वो कविता से आई।
हुँ।
है ना, कि हम हर किसी, कोई ऐसा मनुष्य नहीं है जिसके जीवन में बिखराव नहीं है, लेकिन उस बिखराव को भी हम एक व्यवस्थित तरीके से कैसे सलीके से समेट कर समेट करके उसे हम देखें, उसकी संवेदनाओं को समझ परखने की कोशिश करें।
जी, जी। हम्म। जी। हम्म। बहुत सुंदर। हम्म। हम्म। जी, जी।
यह समझ मेरे अंदर कविताओं से आई और इस समझ ने मुझसे कई किताबें लिखवा ली।
जी।
ये किताबें, कुछ किताबें मैं वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये संस्कृति का विवेक है, इसमें मैंने संस्कृति चिंतन से संबंधित बहुत सारे मेरे निबंध हैं।
जी, जी। जी, जी।
उसी तरह से ये कला साहित्य और समय है। कला, मैं सौंदर्य शास्त्र का विद्यार्थी रहा हूँ, कला का मैं विद्यार्थी रहा हूँ, शैली विज्ञान का मैं विद्यार्थी रहा हूँ, ये मेरे विषय रहे हैं पढ़ने के।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो ये किताब उससे संबंधित लेख है। प्रतिरोध का ये कथा शिल्प है। मेरे संपूर्ण लेखन के मूल में ही प्रतिरोध है।
जी, जी।
तो प्रतिरोध को मैं कैसे व्यक्त करता रहा हूँ, तो उन पर अलग-अलग दृष्टिकोण से देखने का एक नज़रिया है प्रतिरोध का कथा शिल्प।
हम्म। जी, जी।
इसी तरह भी ये पिछले दिनों ये किताब आई, 21 के ही आरंभ में ये किताब आई है, 2021 के आरंभ में, साहित्य का लोकतंत्र।
हम्म। अच्छा।
साहित्य में ये वाद चल रहा है, वो वाद चल रहा है, नाना प्रकार के वाद हैं और हम किसी एक वाद के पीछे भागने लगते हैं, तो इसका मतलब है कि जो अन्य वाद की खूबसूरती है उससे हम वंचित रह जाते हैं।
जी, जी। हम्म, अमूमन हम सुनते हैं। सही कहा। हम्म।
तो उस लोकतांत्रिक तरीके से साहित्य के अंदर कुछ तत्वों की पड़ताल मैंने की है जो इस किताब में है।
बहुत बढ़िया।
कई किताबें ऐसी हैं जो पत्रकारिता से संबंधित भी है।
जी, जी।
पत्रकारिता को मैं, साहित्यिक पत्रकारिता को मैं साधु संग्राम कहता हूँ। तो ये किताब है साहित्यिक पत्रकारिता का साधु संग्राम।
बहुत सुंदर व्याख्या। हम्म। जी।
साहित्यिक पत्रकारिता क्या है?
हम्म।
इसमें जूता सिलाई से लेकर चंडी पाठ तक का काम एक व्यक्ति को करना होता है।
जी, जी।
ये कोई व्यावसायिक पत्रिका तो होती नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो उन सारे तत्वों की पड़ताल इसमें है।
जी।
उसी तरह से मैंने विज्ञापनों में शुरू में काम किया था, हिंदी विज्ञापनों का समकालीन विमर्श।
जी, जी।
ये काम जो है आप इस काम को देखेंगे तो अच्छा लगेगा।
हम्म। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हिंदी पत्रकारिता के समकालीन विमर्श पर भी एक किताब मेरी बहुत पहले आई थी।
आई जी, जी।
तो इस तरह से बहुत सारी, हाँ, कुछ किताबें,
तो ये बहुत सारी रचनाएँ आपने हमें बताया कि हर क्षेत्र पर आपने लिखा भी है और आज जो हमने आपसे बातचीत की, बहुत सारे आपके अनुभवों को भी जाना जो हम सभी के लिए, हमारे दर्शकों के लिए भी बहुत ही प्रेरणादायी रही। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आज कार्यक्रम में वक्त निकालने के लिए, हमसे बातें करने के लिए, अपने अनुभव साझा करने के लिए।
क्या बात
दिल से धन्यवाद आपका।
है। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और Bihar Bihan के प्रति भी बहुत बहुत आभार कि आपने मुझे इस अवसर पर स्मरण किया और थोड़ा अवकाश दिया कि मैं अपने ऊपर भीतर झांक सकूं और कुछ बातें आपसे साझा कर सकूं।
नमस्कार। जी। जी। <laughs> जी, जी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी।
जी, जी। पुनः धन्यवाद आपका।
और दर्शकों, आज हमने बात की शीर्ष के हिंदी के साहित्यकार Dr Shivnarayan Singh जी से, उनकी लेखनी को जाना, उनके अनुभवों को हमने समझा और आपसे साझा किया। और अब आपसे ये कहूँगी, ये गुजारिश करूँगी कि आप अपनी बातों को हमसे साझा करें। कैसे करेंगे? आप हमें ईमेल भेजें, आप हमें ख़त लिखें, हमें बताएं कैसा लगता है आपको हमारा ये कार्यक्रम Bihar Bihan, कैसे जुड़ते हैं हम आपकी सुबह से। इसके लिए नोट करिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar Bihan, निदेशक दूरदर्शन डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at Gmail dot com.